Hello class tenth English module for remedial class page number thirty. तो पेज नंबर ट्वेंटी नाइन तक मैंने पूरा एक्सप्लेन पूरा सॉल्व करवा दिया, पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करवा दिया है, जो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। इस बुक से बोर्ड एग्ज़ाम में थर्टी सिक्सटी परसेंट आएगा, साठ प्रतिशत इसी बुक से आएगा। तो अगर आप ये बुक तो ये बुक पहले कंप्लीट कर लें और आपको अच्छे इंग्लिश में, अगर आप कमज़ोर हैं इंग्लिश में आपको एट्टी नाइन्टी हंड्रेड मार्क्स चाहिए तो मेरा चैनल आपके आपके लिए ही है। तो मेरा हर दिन का दस मिनट का वीडियो आता है, अगर आप ध्यान से मेरा वीडियो देखेंगे, दस मिनट हर दिन दस मिनट वीडियो देंगे, टाइम देंगे मेरे चैनल को, तो मैं आपको वादा दिलाती हूँ आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे इंग्लिश में। स्टार्ट करते हैं extract number seven. The fog comes, जो ओस है, फॉग मतलब जो ओस रहती ना सफ़ेद सफ़ेद ठंड में, वो आर आता है। On little cat feet, cat के छोटी सी बिल्ली के पैरों में, छो-, लिटिल मतलब छोटी सी, कैट मतलब बिल्ली, फीट मतलब पैर, पे, ऑन मतलब पे। It sit looking over harbour, ये बैठा है, सिट मतलब बैठता है, लुकिंग देख रहा है, ओवर हार्बर आश्रम के ऊपर, एंड सिटी और पूरे शहर में, एंड और शहर में, ऑन साइलेंट हॉच और पैरों पे बैठा हुआ है चुपचाप, एंड साइलेंट मतलब चुपचाप, हॉन्च, हॉन्च मतलब पैर, एंड then move on फिर वो चला गया है, और फिर वो चला गया, और फिर देन मतलब फिर, मूव्स मतलब वो चला, वो चला गया, moves on. The fog is compare to, fog किससे कंपेयर किया जा रहा है इसमें, फॉग किससे कंपेयर किया जा रहा है, कैट से। The fox, fog sits looking over fort, fog किसके ऊपर बैठा है, तो फॉग किसके ऊपर बैठा है, हार्बर और सिटी, हार्बर और city. Name the poet of the above text, ऊपर के टेक्स्ट के पोएट का नाम क्या है, Carl Sandburg. Page number thirty one grammar, तो स्टार्ट करते हैं। तो, अ, चेंज द टेंस, टेंस बदलने हैं। They are selling their house, वो अपना घर बेच रहे हैं। Change into present perfect, present perfect क्या होता है, उसने खाना खा लिया है, उसने ये का, अ, उसने खेल लिया है, उसने वो सो गया है, तो जो काम हो गया है उसे क्या बोलेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट। और तो, तो प्रेजेंट परफेक्ट में क्या लगता है, subject plus has है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट क्या है, दे, फिर इसमें क्या लगा था, आर, है ना, तो इसे आर को क्या बना, हैज, हैज क्या होता है, एक, तो दे मतलब बहुत सारे लोग, तो क्या लगेगा, हैव, बहुत सारे लोग में क्या लगता है, हैव। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब क्या है, सेल, सेल का थर्ड फॉर्म क्या होता है, सोल्ड, सोल्ड, फिर प्लस ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट पीछे क्या है, their house, their house. तो they have sold their house, उन्होंने अपना घर बेच दिया है। प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है? बेच दिया है। और ये क्या था? They are selling their house, वो अपना घर बेच रहे हैं। कैसे पता चला? Is are मतलब है, और जब वर्ब में I N G लग जाता है तो रहे हो जाता है। तो दे मतलब वो है, सेलिंग मतलब रहे हैं, रहे हैं, their house वो अपना घर बेच रहे हैं। तो ये, ये क्या हो गया? प्रेजेंट कंटिन्यूस। इसे क्या बोलते हैं? प्रेजेंट कंटिन्यूस, ठीक है। जब subject plus is am are plus verb के आई, वर्ब के साथ I N G और फिर plus object. They have been playing here since morning. तो वो खेल रहे हैं, प्ले I N G आ गया तो खेल रहे, प्ले मतलब खेल और I N G लग गया रहे हैं, खेल रहे हैं। हैं क्यों आया? क्योंकि have been लगा है, खेल रहे हैं हेयर यहाँ, सिंस मॉर्निंग सुबह से, सुबह से, ठीक है। तो इसे अपन को किस में करना है? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस पे, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस पे करेंगे इसे। तो पास्ट परफेक्ट में क्या होता है? Subject plus had plus verb, had plus been, been लगेगा, फिर प्लस वर्ब, वर्ब की, वर्ब की first form plus I N G, I N G लगेगा प्लस ऑब्जेक्ट लगता है, ठीक है। तो देखो दे, फिर हैव की जगह क्या लग जाएगा? हैड, फिर बीन, फिर वर्ब क्या है? प्ले, और I N G लगेगा तो playing here since morning. Object क्या है पीछे? हेयर सिंस मॉर्निंग, ठीक है। तो ये हो गया। ही टॉट इंग्लिश, वो इंग्लिश पढ़ाती थी। टॉट मतलब थर्ड फॉर्म हो गया, तो वो पढ़ाती थी। तो change the present in indefinite tense, present indefinite tense मतलब वो पढ़ाती हैं, ऐसा हो जाएगा। तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus S E S या एस ई एस लगेगा या एस लगेगा प्लस ऑब्जेक्ट लगेगा। सो सब्जेक्ट क्या है? ही, फिर वर्ब क्या है? टीच, फिर ई एस लग गया टीच, वो हमें पढ़ाती, वो, वो पढ़ाते इंग्लिश, वो इंग्लिश पढ़ाते हैं। तो ऐसे ये बन सकता है प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस, ठीक है। चेंज इनटू नेगेटिव, नेगेटिव मतलब नहीं, नहीं कोई भी काम। She speaks the truth, अब देखो एस लग गया तो ये क्या हो गया? प्रेजेंट इंडेफिनाइट, प्रेजेंट वो सच बोलता है, ठीक है। तो अब ये देखो प्रेजेंट, ये प्रेजेंट है, प्रेजेंट मतलब अभी प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट में हमेशा क्या लगता है? Do, do, डज और डू लगता है, ठीक है? तो इसमें लगा she does अब देखो, अगर डज लगा है तो ये एस हट जाएगा, ठीक है? और डू लगता तो लगता, ठीक है? तो एस लगता। She does not speak the truth वो सच नहीं बोलती है। अब हे में क्या लगता है? हे में हमेशा डज या डू लगता है। He did his work well वो अपना काम अच्छे से करता था। डिड मतलब डिड मतलब क्या हो गया? था। वो अपना काम अच्छे से करता था। डिड मतलब था। तो ही डिड के बाद not did के इसमें डज और इसमें did not do his work वो अपना काम अच्छे से नहीं करता था। He did not do his work वो अपना काम अच्छे से नहीं करता था। ठीक है? She shut the door तो अब उसने डोर बंद किया था। तो शी अब था में आ गया तो फिर आ गया did not उसने शट the door उसने दरवाज़ा बंद नहीं किया था। था क्यों आया? क्योंकि डिड लग गया did not ठीक है? Anita read the Ramayan every day Amita Ramayan पढ़ती थी रोज। तो थी आ गया, अब फ़र्स्ट फॉर्म लग गया है मतलब थी आ गया। वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है, ये भी वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है। तो Anita did not read the Ramayan every day. Anita रोज रामायण नहीं पढ़ती थी। एवरी डे मतलब रोज रामायण, रीड मतलब पढ़ती और did not मतलब थी। अनीता रोज रामायण नहीं पढ़ती थी। ठीक है? अब इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव में क्या होता है? क्वेश्चन पूछना। He has taken tea उसने चाय ले ली है। क्या? ले ली है, क्योंकि हैज़ लग गया मतलब है। और वर्ब की यह थर्ड फॉर्म है, यानी कि ये कौन सा फॉर्म है? प्रेजेंट परफेक्ट प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है? है, कोई काम हो गया है तो उसने चाय ले ली है। तो इसमें वर्ब जो हेल्पिंग वर्ब क्या है? हेल्पिंग वर्ब आगे रहता है तो हेल्पिंग वर्ब क्या है इसमें? हैज़ तो हैज़ ही टेकन टी क्या उसने चाय ले ली है? इसमें क्वेश्चन ये इंट्रोगेटिव हो गया। She lived in Shivpur अब देखो ई डी लगा, ये क्या हो गया? वर्ब की थर्ड फॉर्म वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा हो तो थर्ड जब थर्ड फॉर्म हो पास्ट पार्टिसिपल हो तो वो क्या होता है? पास्ट में होता है, ठीक है? पास्ट में मतलब वो थी। She lived in Shivpuri, वो शिवपुरी में रहती थी। तो ये गया did she live in Shivpuri तो पहले डिड लग जाएगा। Did plus subject plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है? फ़र्स्ट फॉर्म लगी और फिर तो did she live in Jaipur क्यों? ईडी लगा था तो थी में आ गया, इसीलिए डिड लगा दिया, ठीक है?
अब jumble word, arrange the jumble word into meaningful sentence. तो जंबल वर्ड करना है। जब वर्ब में ईडी लगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म लो हो ना, तो समझ जाना वो थी वाली आ गई। ईडी लगता है ना वर्ब में, जैसे अब इसे इसे क्या बोलते हैं फर्स्ट फॉर्म में, इसे क्या बोलते हैं, लिव बोलते हैं, लिव। और लिव्ड हो गया तो ये क्या हो गया, थर्ड फॉर्म हो गया। ये क्या है, ये फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है। तो ये समझ लेना। जंबल वर्ड अरेंज करो। In the park were playing children. अब देखो सब्जेक्ट क्या है, बच्चे, फिर प्लस वर्ब, वर्ब कहाँ दिख रहा है, were, were playing, was were या हेल्पिंग वर्ब होते हैं ना, तो वर प्लेइंग, फिर सब्जेक्ट प्लस सब हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब हो गया, फिर वर्ब, फिर वर्ब भी लग गया, वर्ब मतलब प्लेइंग, खेल रहे हैं, तो ये हो गया। फिर फुटबॉल इन द पार्क, जो बचा हुआ चीज़ है वो लिख दिए, बच्चे खेल रहे हैं फुटबॉल पार्क में, यहाँ ऐसे लिख सकते हैं। आई लाइक स्वीट, तो मुझे फिर पहले आई, फिर वर्ब लगेगा, वर्ब क्या होता है, लाइक, लाइक, और ये ऑब्जेक्ट क्या बचा, बचा क्या है अब, स्वीट्स। सब्जेक्ट क्या हुआ, I like sweet, subject plus verb, subject plus verb plus object. तो सब्जेक्ट क्या है, आई, मैं, लाइक, वर्ब मतलब लाइक मुझे पसंद है, स्वीट्स ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये इसमें ऐसे लिख सकते हैं। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.